तो दोस्तों, आज हम एक टेस्टोमोनी देखने वाले। टेस्टोमोनी है टेस्टोलाइट्स। टेस्टोलाइट्स यानी टॉन्सिल होते, एक प्रकार के टॉन्सिल, टॉन्सिल के ऊपर में कुछ इन्फेक्शन हो जाता है ना, तो उसको टेस्टोलाइट्स कहते हैं। टेस्टोलाइट्स नॉर्मली किड्स एंड टीन्स को होता है, लेकिन एडल्ट्स भी इसके शिकार होते हैं। ऐसा नहीं है कि एडल्ट इसके शिकार नहीं हो सकते, एडल्ट भी इसके शिकार होते हैं। तो टेंसोलाइट्स जो होता है ना, वो एक प्रकार का इन्फ्लामेशन है। मैंने आपको पहले भी बताया, वायरस या बैक्टीरियल इन्फ्लामेशन के कारण होता है, तो एक प्रकार का इन्फ्लामेशन है। टॉन्सिल यानी क्या? टॉन्सिल यानी दो सॉफ्ट टिश्यू। आपके यहाँ tonsils मिलते हैं ना, आपके दो सॉफ्ट टिश्यूज होते हैं इस साइड में। आप जब डॉक्टर के पास जाओगे तो डॉक्टर आपको ये सॉफ्ट टिश्यूज दिखा सकते हैं। गले के पीछे साइड दोनों तरफ, इस साइड भी और इस साइड भी होते हैं। ये जो tonsils होते हैं ना, इनको इम्यून सिस्टम का एक भाग होते हैं। हमारे शरीर का जो इम्यूनिटी सिस्टम है उनका एक भाग होते हैं और वे जर्म से फाइट करते हैं। हमारे शरीर के अंदर जो भी जर्म्स यहां से जाएगा या नाक के थ्रू भी गया तो उससे फाइट करने की क्षमता उनमें है। टॉन्सिलाइट्स एक प्रकार का वायरस या बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Samir Sharad Deshkar और मैं नागपुर शहर में रहता हूं और atomy india में एज ए स्पेशल एजेंट करके कार्यरत हूं। साथ ही साथ मैं पेंडुलम डाउजिंग करता हूं। पेंडुलम डाउजिंग का फायदा यह होता है कि आपके सवालों के जवाब आपको हाँ या ना में मिलते। कोई भी सवाल हो, जरूरी नहीं है कि मुझे हिमोहिम कितने पाउच लेना है, यह सवाल जरूरी नहीं है, यही सवाल आपका होगा। आपके जीवन में कोई भी सवाल होगा, हर सवाल का जवाब मैं दे सकता हूं पेंडुलम डाउजिंग के थ्रू। और उसकी एक छोटी सी फीस होती है, छोटी सी फीस पे करने के बाद आपको आपके सवालों के जवाब मिल जाएंगे। आपको प्रत्यक्ष इस रूप में मेरे सामने में हाजिर रहने की ज़रूरत नहीं है। कैसे होता है उसके लिए मुझे आप फ़ोन कर लीजिएगा, अगर आपको करना है तो आप फ़ोन कर लीजिए, मैं आपको गाइड कर दूंगा। साथ ही साथ जिनको हीमोहिम या अलग-अलग प्रकार की दवा जो लेते हैं या जो सप्लीमेंट्स लेते हैं, तो कितने सप्लीमेंट्स पर डे उनको लेने पड़ेंगे, कितने पाउच लेने पड़ेंगे, कितने डोज पर डे लेने पड़ेंगे, कितने दिन में आराम मिलेगा, ये सब चीज़ों का भी फ़ायदा या इस सब चीज़ों के डोजेस भी मैं उससे डिसाइड करके आपको बता सकता हूँ। तो आज हम एक टेस्टोमोनी देखने वाले। टेस्टोमोनी किसके ऊपर में? मैंने पहले ही बताया आपको, टॉन्सिलाइट्स के ऊपर में। हिमोहिम की टेस्टोमोनी? अरे नहीं मालिक, हिमोहिम की टेस्टोमोनी नहीं है। आज हम देखने वाले हैं हमारा जो toothpaste आता है ना, atomy toothpaste propolis वाला, ये वाला, इसकी टेस्टोमोनी। इसकी टेस्टोमोनी होती है जो मेरे को tonsils की समस्या हो गई थी ना, उसी के ऊपर टेस्टोमोनी, मेरी खुद की टेस्टोमोनी है। और मैं डॉक्टर की पर्ची, जो डॉक्टर के पास मैं दिखाने के लिए गया था, उनकी पर्ची भी इसके साथ में अटैच करने वाला हूं। तो बात है लगभग पिछले महीने की। पिछले महीने में क्या हुआ, मुझे थोड़ा सा यहाँ इन्फेक्शन टाइप हो गया था और मुझे ऐसा लग रहा था कुछ तो भी यहाँ चुभ रहा है। इस साइड में जो होता है ना, ये जो एरिया है, यहाँ मेरे को चुभन सी महसूस होती थी अंदर से। ऐसा लग रहा था कि अंदर से कुछ मुझे चुभ रहा है। खाने पीने निगलने में मुझे कोई भी तकलीफ नहीं थी, खाने पीने निगलने में मुझे कोई भी तकलीफ नहीं थी, लेकिन दिन भर एक एहसास रहता था कि यहाँ कुछ तो भी चुभ रहा है। कुछ दिन तो मैंने इग्नोर मारा, मैंने बोला हो जाएगा ठीक, कोई इशू नहीं है, होते रहता है कभी कभी तो हो जाएगा ठीक। लेकिन बाद में मुझे खुद को डर लगा, क्योंकि एक हफ्ता हो गया था ठीक नहीं हुआ था, लगभग चार पाँच दिन हो गए थे ठीक नहीं हुआ था, तो मुझे डर लगा और मुझे लगा कि डॉक्टर के पास अपने को दिखा देना चाहिए, क्योंकि हमारे घर में मुझे डर इस चीज़ का लग रहा था कि कहीं ये कैंसर तो नहीं है। मुझे डर इस चीज़ का लग रहा था क्योंकि हमारे घर में कैंसर की हिस्ट्री है और नॉर्मली हिस्ट्री के कारण मैं डरा हुआ था, जिसके कारण मुझे ऐसा लग रहा था क्योंकि मैं पान वगैरह भी खाता हूँ तो प्रॉब्लम तो ना हो, तो कैंसर तो ना हो, कैंसर की शुरुआत तो ना हो, अगर शुरुआत होगी तो इसके ऊपर मैं इलाज कर सकता हूँ। यह डर मुझे सता रहा था, लग रहा था, इसलिए सत्रह तारीख को, सत्रह बारह दो हज़ार बाईस को मैं डॉक्टर के पास गया। हमारे घर के पास ही एक ई एन टी स्पेशल होते हैं, ई एन टी स्पेशलिस्ट यानी ईयर, नोज और थ्रोट। ये हमारे जो ईयर है, ये नोज है, ये थ्रोट के जो स्पेशलिस्ट है, उनके पास गया। उन्होंने पूछा कब से आपको सिम्टम्स है, मैंने बोला पाँच छः दिन से सिम्टम्स है। उनके पास एक चिमटा होता है, चिमटे से उन्होंने पहले तो नाक चेक किया, नाक ऐसा खोल के चेक किया, मुंह चेक किया और ईयर्स चेक किए। फिर उन्होंने बोला घबराने की कोई बात नहीं है, आपके अंदर में नाक में और गले के अंदर में सूजन आ चुकी है और सूजन के कारण ये tonsils बड़े हो चुके हैं। इट मीन्स tonsil के ऊपर भी एक सूजन आई है और एक सफ़ेद कलर की लेयर tonsils पे आई हुई है जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, ऐसा डॉक्टर ने बताया। और उन्होंने कुछ दवाएं लिख के दी। दवा लिख कर देने के बाद में उन्होंने एक हफ्ते की दवा लिख के दी, कुछ गार्गल करने के लिए भी एक चीज़ उनको लिख के दी, उन्होंने एक दवा गार्गल करने के लिए भी लिख के दी। मैंने दवा एक हफ्ता लिया, लेकिन गार्गल बीच बीच में स्किप होता था। लेकिन एक हफ्ता होने के बाद भी मुझे कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ, मुझे नहीं लग रहा था फ़ायदा हुआ, मुझे अभी भी चुभन का एहसास वैसा ही हो रहा था। स्टार्टिंग के दो दिन मुझे चुभन का एहसास नहीं हुआ दवा लेने के बाद में, लेकिन बाद में फिर से मुझे चुभन का एहसास होने लगा। एक हफ्ते बाद फिर मैं डॉक्टर साहब के पास गया, डॉक्टर साहब ने चेक किया, फिर से रूटीन चेकअप किया, पूरा चेक किया, मुंह चेक किया, नाक चेक किया, सब चेक किया और बोला कि थोड़ा सा बचा हुआ है अभी भी इन्फेक्शन, पूरी तरह से इन्फेक्शन नहीं निकला है। तो उन्होंने दवा चेंज करके मेरे को दूसरी दवा सात दिन के लिए लिख कर दी। आपके सामने प्रिस्क्रिप्शन वैसे भी आ, आ रहा होगा। तो उन्होंने दूसरी दवा लिख कर दे दी मुझे। मैंने दूसरे सात दिन भी वो दवा ली, फिर भी मुझे आराम नहीं हुआ, फिर भी मुझे ऐसा चुभन टाइप लग रहा था। फिर वो दवा खत्म हुई, उसके बाद संडे आया। अब संडे आया तो मैंने मेरे को लगा डॉक्टर चालू होंगे, तो संडे को डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर का दवाखाना बंद था संडे के कारण। फिर मैंने ऑनलाइन या कुछ दादी माँ के नुस्खे बोले या जो होम रेमेडीज़ है उसको सर्च करना चालू किया। तो होम रेमेडीज़ में मुझे एक रेमेडी मिली, रेमेडी मिली कि गर्म चाय के साथ में अगर आप रॉ हनी, रॉ हनी गर्म चाय में मिक्स करके पीते हैं तो आपको राहत मिलती है इसके अंदर में। आप क्योंकि उसमें जो हनी होता है ना, हनी के अंदर में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है, जिसके कारण जब हनी इस जब हम पीते हैं गर्म चाय हनी के साथ में, काली चाय हनी के साथ में जब हम पियेंगे, शक्कर नहीं डालना उसमें, तो यहाँ से जब अंदर जाएंगी गर्म चाय हनी के साथ में, तो यहाँ राहत मिलेंगी। ये मुझे समझ में आया। तो कहते हैं ना कि बगल में छोरा और गांव में ढिंडोरा वाली कहानी मेरे साथ हो गई थी, क्योंकि मेरे पास तो propolis toothpaste था जो प्योर हनी से बना हुआ है, जो हनी जो होता है हनी से propolis से बना हुआ है, ठीक है। जो हनी जो propolis लगाती है उनके मधुमक्खी मधुमक्खी के जो छत्ते होते हैं उनके ऊपर में, उससे ये बना हुआ है और इसमें भी एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज थी। तो मैंने क्या किया, उस दिन रात में पूरा मुंह में, दांतों के ऊपर में और अंदर से ये toothpaste लगा दिया। आधा घंटा हुआ, मुंह में जो हमारी लार आती है, लार और ये toothpaste, इन दोनों का कॉम्बिनेशन हो गया, पकड़ लीजिए केमिकल रिएक्शन हो गया, और कुछ वेफर्स वेफ कुछ जो बाफ टाइप निकलता है ना, ऐसा बाफ टाइप अंदर के अंदर निकल रहा था समझ लीजिए। और जब वो अंदर जा रहा था, मुंह तो मेरा ऐसा बंद था, बंद करके रखा था, और थोड़ा थोड़ा जब अंदर जा रहा था तो यहाँ मुझे कुछ तो भी रिलीफ महसूस होने लग गया था। जो tonsils मेरा फूला हुआ था उसके ऊपर थोड़ा सा मुझे रिलीफ महसूस होने लगा। जो अंदर में जमा हुआ था, जो थूका जम गया, दम गया था, बोलो toothpaste और हमारा जो लार होती है उसके कारण में, तो थूका तो मैं अंदर नहीं ले रहा था, लेकिन थोड़ा बहुत अंदर जा रहा था, तो उससे भी मेरे को अच्छा लग रहा था। मैं बाद में थूका थूक देता था, एक घंटे डेढ़ घंटे बाद मैं उसको स्पिल्ट कर देता था बाहर में। स्पिल्ट करने के बाद में फिर वैसे ही सो जाता था, मुंह धोता नहीं था, सुबह उठ के मैं ब्रश करता था फिर से। ऐसा मैंने कम से कम चार से पाँच दिन किया और दूसरे तीसरे दिन ही मुझे ये एहसास हुआ कि मेरी चुभन कम हो रही है। ये जो मैं toothpaste, ये जो हमारी toothpaste है atomy की propolis की, यह toothpaste लगा के मैं अंदर से पूरे दांतों पे और बाहर से पूरे दांतों पे लगाकर रात में सोता था। जो भी अंदर में जमा होता था, जो थूका जमा होता था, हमारा propolis toothpaste और जो लार है उसका जो मिश्रण जमा होता था, वो मिश्रण एक घंटे के लिए मैं जमा रखता था मुंह के अंदर में और एक घंटे बाद उसको स्पिल्ड कर देता था। वो स्पिल्ड एक घंटे बाद कर देता था। ऐसा चार से पाँच दिन मैंने किया और पाँच दिन में मुझे यहाँ हंड्रेड परसेंट राहत मिल गया, जो डॉक्टर के दवा से भी मेरे को दो हफ्ते में नहीं मिला था। दो हफ्ते में मैंने डॉक्टर के यहाँ कम से कम आ, उनकी पाँच सौ रुपये फर्स्ट फीस थी, सेकंड तीन सौ रुपये थी, ऐसे आठ सौ रुपये फीस और लगभग हज़ार रुपये दवा, यानी लगभग दो हज़ार रुपये मोटा मोटा मैंने दो हफ्ते में खर्चा किया, लेकिन उससे मुझे फ़ायदा नहीं हुआ। ये जो चार सौ रुपये की हमारी toothpaste है, यह toothpaste से मुझे फ़ायदा हुआ और पूरी toothpaste भी नहीं लगी मुझे, थोड़ी सी क्वांटिटी लगी होंगी चार पाँच दिन के अंदर में, जो मैं मुंह पे लगा के रखता था अंदर में पूरे में, उतनी क्वांटिटी मुझे लगी थी। और जो अंदर जो जाता था, समझ लो जो बाफ जाती थी उसकी अंदर में, या फिर जो लार के थ्रू थोड़ा बहुत लिक्विड जाता था, उसके कारण मुझे बहुत अच्छा लगा। जब हम सांस लेते तो सांस भी जो अंदर जा रही थी, गरम गरम वो बाप यहाँ जा रही थी मेरे अंदर में, जब वो लगा के रखा मैंने, जब लार के साथ वो मिश्रण होता था, मिश्रण हो जाता था, तो मुझे रिलीफ मिलने लगा और मेरा ये चुभन पूरी तरह से ख़त्म हो गया। जो मेरे को एक डर था कैंसर का, वो भी मेरे दिल से निकल गया। क्योंकि क्या होता है, एक हमारे घर में जब टेंडेंसी है, मेरे माता को भी कैंसर था, माता माँ मेरे जो मम्मी थी वो भी कैंसर से गुजरी हुई थी, मेरी बुआ भी कैंसर से गुजरी हुई है, बाकी लोगों को भी कुछ लोगों हैं जिनको कैंसर है। तो ठीक है, उस कंडीशन में मैं ज़रा डरा हुआ था, हो सकता है बोला कैंसर ना हो, इसी कारण मैं डॉक्टर के पास गया था। लेकिन उस दवा से मुझे आराम नहीं मिला। हो सकता है थोड़ा बहुत उनसे रिलीफ डेफिनेटली मिला होगा, लेकिन मुझे चुभन का एहसास उस टाइम भी हो रहा था दवा लेने के बाद भी, लेकिन यह लगाने के बाद मुझे चुभन का एहसास पूरी तरह से ख़त्म हो गया। सिर्फ मैं फिर भी बोल रहा हूँ, जो अंदर मिश्रण होता था वो मिश्रण में अंदर लेता नहीं था, थोड़ा बहुत जो जाता था अंदर वही जाता था, बाकी मैं स्पिल कर देता था। तो ये आज की टेस्टोमोनी एक अलग टेस्टोमोनी है। हमेशा हम toothpaste सिर्फ दांतों को ब्रश करने के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन इस toothpaste को मैंने दांतों पे लगाने से मेरे tonsils पे भी इफेक्ट दिखा। और ये क्यों हुआ? क्योंकि इसके अंदर में जो एंटीबैक्टीरियल गुण है, इस toothpaste के अंदर में जो एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज है, उसके कारण ये हुआ। और ये मैंने पढ़ा था, जो नुस्खे हो, नुस, नुस्खे होते उन नुस्खों में मैंने पढ़ा था कि गर्म चाय के साथ अगर रॉ हनी आप डालते तो आपको यहाँ फ़ायदा मिलता है। तो वही मेरे काम आया और उसके कारण मैंने toothpaste यूज़ किया, क्योंकि raw honey, pure raw honey मिलना मुश्किल है। हमारे पास जो हनी आता है वो प्योर हनी है क्या मालूम नहीं, लेकिन प्योर रॉ हनी मिलना कहीं भी मुश्किल है। लेकिन इसके अंदर में प्योर propolis है, ये मुझे मालूम था, इसीलिए मैंने यही toothpaste का यूज़ किया। तो आज का वीडियो यहीं तक था। इस वीडियो को कैसे, कैसे लगा आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को, ताकि लोगों को भी उनके टॉन्सिल समान इस तरह से कोई समस्या होंगे तो उनको उसमें राहत मिले। साथ ही साथ इस चैनल को लोगों तक इसलिए पहुंचाना जरूरी है आपको, ताकि लोगों को उनकी समस्या का समाधान मिल सके। ठीक है, जिस किसी को भी मुझसे कांटेक्ट करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर दिया हुआ है, वहां मुझे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। यह इसके M R P four hundred rupees है, चार सौ रुपये का ये दो सौ ग्राम का toothpaste आता है, बहुत दिन चलता है एक फैमिली को, इतना सा ही लेना पड़ता है, मटर के दाने इतना ही लेना पड़ता है आपको ब्रश करते वक्त, और आपके दांतों में बहुत सारी समस्या जो होती है उनसे भी इसमें निदान मिलता है। ठीक है, तो आज का वीडियो यहीं तक था, फिर मिलेंगे इसी तरह के नए वीडियो में। नमस्कार, जय श्री राम, जय हिंद।